लखनादौन पुलिस ने किया हत्या के आरोपी को गिरफतार मध्य प्रदेश के सिवनी जिले के पुलिस अधीक्षक सुनील महता के निर्देशन में अतिरिक पुलिस अधीक्षक जीडी शर्मा है SDOP अपूर्व भलावी के मार्ग दर्शन में लखनादौन पुलिस द्वारा हत्या का खुलाशा कर आरोपी को गिरफतार करने में सफलता प्राप्त की है बताया गया कि गत नौ सितंबर लखनादौन थाना अंतर गत ग्राम जोगी गुफा के पहाई के जंगल की जाडियों में रूप लाल पिता खोवाराम तेकाम उम्रत थाईस साल निवासी जोगी गुफा का शर्व संदिग्ध अवस्था में मिला था मृतक के गले में गमचे का फंदा लगा होकर जाडियों में बंधा हुआ था मृतक के पी-म रिपोर्ट में अंदुरनी चोटों से मृत्यू होना बताया गया जाच पर अप्राद पंजीबद कर विवेचना में लिया गया वरिष्थ अधिकारियों के निर्देशन में दो टीमों का गठन किया गया संदेल के आधार पर मृतक का बड़ा भाई बिर्जन तेकाम उमर 40 साल निवासी जोगी गुफा को चिनहित किया गया जिनके बीच जमीन का विवाद चल रहा था वगहटना की पश्चात फरार हो गया था जिसे नागपुर से गिरफतार कर पूचताच करने पर भाई से पैत्रिक जमीन के मनपंसद हिस्से व जमीन खरीदने के पैसे वापस नहीं देने पर विवाद होने पर पेटवचाती में पत्थरों से मार कर हत्या करना वस्वयम के गमचे से मृतक की गले में बांध कर पतेल, गोविन पतेल आरक्षक नवनीत पांडेय आरक्षक धनेश्वर यादव, राजु धुर्वे, खुमेश्वर गायकवाद का सराहनिय योगदान रहा.